नमस्कार दोस्तों जै मातादी दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस योट्यूब चैनल पर है दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग उम्मित करता हूं और आसा करता हूं कि आप सभी लोग देवों के देव महादेब की किरपासे और माता परवती की किरपास आप सभी लोग अपने जवनकाल में बहुत ही खोश हूंगे और बहुत ही अच्छे हूंगे दोस्तों हम आप शबीयों को बता देगी दोस्तों आने वले अगडे दो दुनों के भीतर यानि की दिनांक का 12 और 13 अपरे 223 से आप सभी के जवनकाल में लेकर आ रहे हैं बहुत एध्यासिक परिवर्तन इस परिवर्तन से आपकी पूरी जिन्दगी ही बदल जाएंगी और दोस्तों आप लोग एक जट्के में रोड़ पती से करोरपती बन जाऊँगी दोस्तों इन दो कि भीतर आप सभी के जिवनकाल में इतने बड़ी खुसकबरी आपके जोली में गिरने वाली हैं दोस्तों जिन्हें देखकर आपको अपनी आखों पर यकिन और विश्वास नहीं होंगी और इस खुसकबरी को सुनकर आप और आपके परिवार के सबी लोगी आसमें काफी दोस्तों अब आपके दुस्मन के पूरे खंदान खोन के आश्यों रोएंगे क्यों दोस्तों उन्होंने जैसा कर्म किया था दोस्तों अब आपके दुस्मनों को उनके कर्मों का फल यासमें देवों के देव महादेव वैसा ही इन दोजनों के भीतर देने वाली हैं और नहीं आपके दुस्वनों ने कभी कल्पना कियो होंगी जी दोस्तों तो आज की यवड़ों आप सभी जातों के लिए बहुत ही खास है और बहुत ही महतपून है और महतपून गरह गोचर के धार पर बनाए गई हैं तो आज की इस विड़ों को आप बिल्कुल भी भूल से मि देव की क्रिपास और माता परवत्ते की क्रिपास आप लोगोंको कौन-कौन्स बड़ी खुसका बरि प्राप्त होने कहने वाली हैं तो आपकी जिवनकाल में क्या परिवर्थन लिकरा रहे हैं कौन-कौन से बजलरा होंगे तो आप लोगों को किनि-किन छेतरमिय से में अर्थिं एस्तिति घर प्रिवार का मोहल और विद्यार्थों के लिश्य में केसा रहने वारी हैं दोस्तों हम आप लोगों को सारे के सारी जानकार्यां पूरी सच और पूरी सटिक बताऊंगा तो आज की इस बीड़ों को आप रुसरू से लेकर अंद्ध्यान से जरूर हैं तो आए दोस्तों बात करते हैं बुड़ огр diesen बात करते हैं दोस्तों उससे पहले देवों के दे बहातेवके सबी सच्चे भकति इस विडि़ो को अभीक अपने प्यारी हाथों से एक प्रसलेइट जरू करें साथे कमेंड बॉक्स में प्रैम से ओम नूश्व बाय हर हर मा करते हैं गुरू जी के बडèse सुनर अनमौल उग्यान के साथ दोस्तों आप सभी के लिए बहुत खास और भो करे छोट थ उमरंदा करे त्रभे इसाहि का मैं हुए दोस्तों इसका आर्थिया है गुरू जी की एत सबी लोग भगवान को याद करते हैं पर जब इनसान के जीवन में सुख होता है तो भगवान को कभी नहीं याद करते हैं दोस्तों अगर हर इनसान सुख और दुख में हमेशा भगवान को याद किया चाहे तो इनसान के जीवन में आकिर दुख ही क्यों हो जी दोस्तों तो इन बातों को आप रूँ हमेशा अपने जीवन काल में ध्यान में रखना और दोस्तों आप हमेशा भगवान की पूज़ा करने और आप हमेशा भगवान को याद करना चाहे आपके जीवन में कितनों सुख हो आपके जीवन में चाहे कितनों दुख हो आप हम हमेसा भगवान को याद करना क्यों कि दोस्तों हम जो भी हैं वा भगवान की करपास नहीं है montant को याद जरूर करना जरूस्तों तो अगर गुची ओभूं उगा करते हैं अब क्याने वाल इरैतिस कोरिये चाफ्यार्द में है दोस्तों आने वाले यह दो दुनों के आप सभी Zyatka के लिए बहुत एक हास और बहुत लखी दिन रहने वाले हैं स्कूछ दोस्तों एन दो दुनों के समावधी में आपको किसी व्यक्ति की मदद से कुछ ऐसे आपको यहli happened काम्याबी प्राप्त होंगी जिनके बारे में आपने कभी सपने में नहीं सोचे होंगी और यासे में आपको अपने इक्ष्ट मित्रों के मदब से आप अपने शार्याठ की काम भी करने में काम्याब होंगे जिन से आप रोयासम काफी कुछ और काफी प्रेशन दिखाई देंगी ओ तुद्स आपके जीवन-काल में जो भी सही थी जो फिर जो समय से अपका पीछा नहीं छोड़ रही थी तो दोस्तों सारी शमस्राओं से आप रोगों को इन दो दोनों के भी इतर अतानक से मुक्ति बिलतियों दिखाई देंगी जहने देखकर आपको अपने आखों पर रेकिन और विश्वास ने होंगी आपने कभी कलपना भी नहीं कर सकते होंगी कि हमारी जिवन की परिसानिया कभी कोछ इस तरह से दूर भी हो सकती थी ओ दोस्तों आप सभी को बतन दोस्तों आपको जिवन में किसी बात का चिंता करने की बिलकुल भी आउसकता है नहीं है बस आपको अपने जिवन में अपने लक्ष पर फोकस करें और आप उस काम्यावी को हासिल करने का प्रयास करें दोस्तों आप जितना मेंद करेंगी दोस्तों आप लोगों को उतना ह मेहनता का फौर आपको पराप्त जरूर हुंगे और आपने से मैय दोस्ता कॉष्मी यह दोस्तों अगर काफीं लंभेश मेंसे आप को आओ पराप्त करेंगे जह आप मेहनता और परिश्रम करते हुए आ रहे थे दोस्तों अब आपकी उस मेनत में रंग लाने पाले हैं और आप लोगों को वो सपलता इन दो दुनों के भीतर प्राप्त भी हो सकते हैं दोस्तों जो लोग काफी लंबेश में से अपने नोकरी में बदलाव की सोच रहे थे तो दोस्तों उनकी कामना यसम पूरी होने के योग बन रही हैं दोस्तों उन लोगों को उनसे भी अच्छी नवकरिया से प्राप्त हो सकते हैं, जिनसे भी लोगों को उस चेतर से धन के प्राप्ति होने के यूग बन रहे हैं दोस्तों जिस चेतर में आपने कापी लंबेश में पूरु ही निविस की होते, जिस कारण साज आपकी आर्थी इस्तिति में कापी अच्छा सुधार देखने को मिलेंगी और आपकी आर्थी इस्तिति भी आसे में कापी अच्छी मलबूत बनी रहेंगी तो दोस्तों अगर सुवास्त के दरेश्टीम दिखा जाए तो आज सीने में दर्द रहने के सिकाते हो सकती हैं इसके उज़र से गैस की समिस्टे या फिर कोई भी हिर्दे रोगी भी आज हो सकती हैं तो इसे माज आप लोगों को दवा के मामले में लापरवाही पिल्कुल भी ना करें नहीं तो आपको बाद में शमिस्याओं को शमन करना पड़ सकती हैं